अपने बच्चों के लिए आए हैं तो देखी इस बात को कही ना कही गलत नहीं ठहराया जा सकता क्योंकि दो बच्चे हैं यहाँ पर उनके एक पंद्रा साल और एक कुछ छे साल का एक बेटी या बेटा है उनका तो दोनों बच्ची अगर देखा जाए तो इतने बड़े भी किस बात की अपर हमें बात कर रही है जब उनके बच्चे यहां पर रो रहे थे जब कह रहे थे कि उनकी माँ और च्छोड़ के चली गई मतलब एक बाना बना के घुमने और वो चली जा दिया पाकिस्तान यहां पर किस याँ पर दोनों को दोशी ठहराया जारह है लेकिन द कि कि वहां बड़े बड़े मकान मिल रहें हैं यहां फेर यहां पर चला रहें तो सजा सबसे पहले उनको भारत के अंदर पुराने मुद्दे में एक नया मोर आता हुआ नसर आ रहा है बात कर रहे हैं हम भारत से पाकिस्तान पहुची अंजू को लेकर जो पाकिस्तान चली जाती है धर्म परिवर्तन कर लेती है उसके बाद अंजू से फातिमा बन जाती है क्योंकि जिस दोस्त से दोस्ती उनकी फेस्बुक के जरिये हुई और दोस्ती के बाद प्यार हुआ उस प्यार के लिए पाकिस्तान पहुच जाती हैं वो सक्स नसुरुल्ला है शादी करने के बाद फातिमा तो बन जाती है लेकिन ये बाते भी कहती भी नजर आती है कि पाकिस्तान में आराम से रह रही है कोई भी दिक्कत नहीं है वहाँ पर मुझे अच्छे तरीके से रखा जा लुए कि अनजु cinco तोफे भी कि जा रही दोए सरकारी नौकरियां के ओफर भी नजर आ रही ते घर के ओवर में बहुना प्राम चीजें ऐसे कह सकते हैं कि कोई महमान आता है तो उसकी खातिरदारी की जा रही थी लेकिन अचानक ऐसे क्या हो जाता है कि अंजू को भारत वापस लौटना पड़ता है यहां पर तो यह कहा जाता है कि वीजा खत्म हो गया था वीजा नहीं बढ़ाया जा रहा था इस पाकिस्तान से जब भारत आएंगी तो कहीं ना कुछ शडियांतर तो जरूर रचा जा रहा होगा तो ऐसे में अंजू पर कई सवाल यहां पर उठते वे नजर आ रहे हैं और दोस्ता है योगी मेरे साथ माजूद है दौलत और नेहा आप दोनों का बहुत-बहुत स्वाग में उनसे यह कहा जाता है कि क्या आप अपने बच्चों के लिए आई हैं क्या आपने पिता से मिलना चाहती हैं क्या अपने पती से मिलना चाहती हैं तो इस पूश्ताच में अंजू हिचकिचाती हुई नजर आती है बच्चों को लेकर तो कहती है कि जरूर मिलना देखे यहाँ पर नासमी नंजु का जिक्र यहाँ दो से तीन दिन से बहुत जादा हो रहा है और देखे यहाँ पर वो कहती है कि अपने बच्चों के लिए आए हैं लेकिन जिस दोरान वो गई थी तब भी उनके बच्चे थे यहाँ पर हलाकि यहाँ पर कुछ लोग है जो यह सवाल उठा रहे हैं कि तब बच्चे कहा गए थे तो देखे मेरा यहाँ पर इस पर यही मानना है कि मा की ममता तो कभी न कभी जागती ही है वो अपने बच्चों क लिटाने पर रही ही बहुत सारे सवाल क्हडे हूंगे साथ साथ यहाँ दॉस suska पहला पंदी हैरव्ट बोभी नहीं जाने देगा बच्चों को देखे भी नहीं जाने यह है जितना यहाँ यहां पर जो समझ रही है क्योंकि बच्चों ने पर माँआ को मानने से इंकार कर सबसे बड़ी बात तो यह है कि जब बच्चे ही यहां पर मा के साथ नहीं जाना चाहते हैं तो अंजू फिर यहां किस बात की ममता यहां दिखा रही है जिसकी वज़े से वह फस्ती भी नजर आ रही है पास्तान जा हॉए मैं विस्वास करने वारत ँहां पर रंजून नहीं है और नहीं लोगों को विश्वास अभी तक सीमा पर है कि जिस तरी से सीमा यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर दोशी ठेहराया जा रहा है लेकिन दोशी यहाँ पर भारत सरकार को भी ठेहराना चाहिए बिना भारत सरकार की अनुमती के यहाँ पर कैसे बार-बार बागा बोर्डर को क्रोस किया जा रहा है क्या यहाँ पर जो हमारी सेना के जमान खड़े हैं क्या उनको हलके में हलके में वीजा लेके आई हैं वीजा के थ्रू हुआ है वीजा खाली हुआ तो उनकी मम्ता जा गई वरना उसे पहले उनकी मम्ता नहीं थी और बात इन्होंने करी गिफ्ट की कि यहां बड़े-बड़े मकान मिल रहे हैं यहां खाने को आटा नहीं है जिस मुलक के पास तक का झाले लिए तो देखाबा के जैसे भारत वाले यहां कोशिष कर रहे हैं तो धिकर ने की मिलते हैं का काना चाहां कि उनके पिता ने उनको इंकाल कर दिया हो आखिर कैसे घर में चरी हैंगी अपने पूरे गाउं का नाम खराक वरगे गई सब्सक्राइए जाके जब अपने परिवार गिज़त की बात नहीं है उनके उपर लेकिन आजबिन यहां गले के निशान पर मैं यह कहना चाहूंगी कि जब जर्नलिस्ट ने यहां पर उन्से अंजु से पूछा कि आपके गले पर कैसा निशान है तब अंजु ने बताया कि यह मेरे नेकलिस का निशान तो जरूरी तो नहीं है कि जो भी कोई निशान अगर गले पर या किसी ऑडी लगत क्पर ना बच्चों के फिकर ना parse तो उनको जब वापिस आए मूह तक ने लगाया उनको गाउं में निगुसने दे रहे बस वीजा की फिकर है यहां कोई बच्चों की आफिर अपने पती बद्दी की फिकर रही है एक सबारा पाने है अपने पती से तलाग लेने के लिए वो भी सायद मिले ना मिले ऐसे ही वा कामला अर्विंद जो उनके पुराने पती है उन्होंने FIR दर्ज कर रखिये राजिस्थान भिवारी में वो भी अंजू के खिलाव कई धाराओं के तैट जिसमें बिना तलाग के अंजू का दूसरी शादी करना भी हो सकता है और धोका दड़ी का आरोप भी हो सकता है इसे कि वीजा यहां पर जब तक नहीं बन जाता जब तक अंजू यहां पर रहना चाहती है और दूसरी बात यह है जो हो कि पाकिस्तानी पती है उन्होंने खुद पाकिस्तान मीडिया से ये बात कही है कि देखिए वो वीजा के लिए जरूर गई है चले मान लिया जाए कि पाकिस्तान में उनका वीजा खत्म हो गया है लेकिन असुला ने ये भी बात कही है कि अगर उनका वीजा यहाँ पर दोबारा से नहीं बनता है तो हो सकता है कि भारत में रहना पड़ सकता है अंजु को हाला कि वो अपने पती से यहां पर अलग रहेगी लेकिन बच्चों के साथ ही वो रहती हुई भविश्य में नजर आ सकती है और हो सकता है कि अंजु का मन वदल जाए और वो पाकिस्तान जाए ना वहां पर नहीं चाहिए कि यहां पर उनके पती है बिना तलाक लिए सबसे पहले वो यहां पर एक एक्स्ट्रम अपना लो लेकिन आप भारत के कानून के अंडर हैं आप कैसे इस तरीके से एक साधी होते हुए दूसरे ऑन Greece साधी करें यहां पर सजा होनी चाहिए उनको प्र बज़ो five वह उनके पती और पिजस्ट्रम नुद सबस्ति ने हैं तो बहरत घखए बड़े तक गई तो भारत को बड़ा लगए तो दो पूरा धकोसला है यहां पर जो देखा जाए सिर्फ एक हाइप देने के लिए अपने आपको मसूर करने के लिए मैं तो कहूं यह एक स्टंट है और यहां पर साब जूटी है उनको कोई ममता यहां नहीं जाएगी बस अब उनको अपना फायता देखना है तो सबसे पहले मैं चाता है उनके उपर यहां पर मेरिज एट के किलाव उनके उपर कारवाई है उनको जेल में डाला जाए एक आखरी सवाल रहेगा कि क्या नसुर उल्ला यहां पर अंजु को तलाग भी दे सकते हैं क्योंकि बात करें जब आप अपने पती को छोड़कर दूसरे सक्स के साथ जा सकती है सीमा हैदर के मामले को देख लीजे यहां पर यह कहा गया कि पपजी के जरिये सचिन के साथ मिली यहां पर जो उनके गुलाम हैदर जो पाकिस्तानी पती थी उससे पहले भी कई यहां पर किसी से प्यार करती भी नजर आई थी तो क्या अंजु के मामले में भी ऐ ऐसा शक होने लगे कि अब ये तो यहाँ पर फस गई हैं जेल जाकर रही हैंगी तो क्या वो पीछा चुड़ाने के लिए कदम उठा सकते हैं कि वापस पाकिस्तान लोड़ जाएं और तलाग देने की बात करते हुए नजरा हैं देखें बिल्कुल देखा जा सकता हैं यहाँ पर इस पर मैं ये कहना चाहूंगी कि जो महिला एक बार अपने पती को छोड़ सकती है वो बार बार छोड़ सकती है इसमें कोई यहाँ दो राय की बात नहीं है लेकिन हो सकता है कि जब इतनी दूर से इतनी shino को लांकर यहां न पाकिस्तान गई थी तब यह भी बताया गया था कि शायद उनकी प्रस्तहं ज़िंग और ईỡ धाल देखना होगा कि आखितकार उनका कब तक नहीं होता हुग यहां हो इसके बाद कि तरीक से देखा जाए लेकिन एक सिस्टम के साफसर है यहांपने सारी चीजे होती है सबसे पह उपब से और ब्लाइकाट स्चाष्बानराथ की अगर नहीं के एक वह अगो, सबसे पहले चाहिए, और अगर यहां पर यहां पर ज़िकले के चान्छार से आंजू के बारे में कई बड़े खुलासे होते深जर आते हैं, अन्जू के बुद्दे को लेकर आपकी क्या राये बंते हैं, कमेंट बाक्स में जरूर बताएं, एक बार फीर सब्सक्राइब करें एक नए मुद्दे के साथ अब तक के लिजए देखते रहे हैं, SP9 News धन्यवाद